हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Padho India पर। आज हम करेंगे कक्षा तीन की पठन अभियान की सप्ताह छः की कार्यपत्रिका, जिसका नंबर है उनतीस और इसकी थीम है अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है। वह भाषा जिसे बच्चा सबसे पहले परिवार में रहकर सीखता है, वह मातृभाषा कहलाती है। आइए अब नीचे दी गई चित्रकथा पढ़ते हैं और जानते हैं कि नए विद्यालय में मामुनी का पहला दिन कैसा रहा। यहाँ पर देखिए, दो लड़कियाँ आपस में बात कर रही हैं। एक लड़की कहती है, क्या हुआ अगर तुम्हें हिंदी नहीं आती, तुम बंगाली भाषा में बात करना सभी से। तो फिर एक लड़की कहती है, स्कूले जेते भय लागे। फिर बच्चे आपस में बात करते हैं, यहाँ बहुत से भिन्न भिन्न भाषाओं को बोलने वाले बच्चे बैठे हैं, जैसे पंजाबी, मराठी, भोजपुरी, हरियाणवी, तमिल आदि। ये लड़की जो है मामुनी अपनी भाषा में एक गाना गाती है, धितांग धितांग बोले के मदोले तान तोले, आर आनंदो उच्छोले आकाश भोरे जोशे नाए। तो सारे बच्चे इसकी तारीफ करते हैं, वाह तुम कितना मधुर गाती हो मामुनी। तो एक बच्चा बताता है, इसकी माँ ने सिखाया है ये गाना। टीचर कहती हैं, शाबाश मामुनी। बच्चों, हम सभी को अपनी मातृभाषा पर गर्व होना चाहिए। अब आते हैं इसके प्रश्नोत्तर पे। तो दे, बच्चों देखा आपने मामुनी ने कैसे सबका दिल जीत लिया। बच्चों, नीचे दी गई तालिका में कुछ शब्द व मातृभाषा दी गई हैं। आपको यह लिखना है कि उस दी गई भाषा में उस शब्द को क्या कहेंगे। जैसे नमस्ते को पंजाबी में कहेंगे सत श्री अकाल, बुआ को उर्दू में बोलते हैं फूफी, माँ को मराठी भाषा में बोलेंगे आई, और लड़का को बिहारी में लड़का ही कहते हैं। प्रश्न नंबर दो देखिए, अपने घर के सदस्यों की सहायता से अपनी मातृभाषा का कोई लोकगीत याद करके अपने शिक्षक या शिक्षिका को सुनाइए। बच्चों, यहाँ पर मैंने एक लोकगीत लिखने की कोशिश की है। अरे बहना छाई घटा घनघोर, सावन दिन आ गए, उमड़ घुमड़ घन गरजते, अरे बहना ठंडी ठंडी पड़त फुहार, सावन दिन आ गए। आप अपनी मातृभाषा का कोई भी लोकगीत यहाँ पर लिख सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।